दोस्तों एक मैजिक दिखाता हूं। अरे टेंशन मत ले लो, आप स्टूडियो में आ चुके हैं। दोस्तों ये है हमारे वीडियो एडिटर और मैं इनको सवाल पूछना चाहूंगा कि भाई Video editing के लिए ये कौन सा एप्लीकेशन यूज करते हैं?
सर मैं wondershare filmora यूज़ करता हूँ,
और आप ये क्यों यूज करते हैं?
क्योंकि इसका यूआई थोड़ा सिंपल है और इसमें रेडीमेड प्रीसेट्स आते हैं।
ओके ग्रेट, आपका काम हो गया, आप जा सकते हैं। तो दोस्तों मेरा वीडियो एडिटर और मैं दोनों भी wondershare filmora को Video editing के लिए यूज करते हैं। इसका रीजन ये है कि ये आसान है। सबसे पहले तो इसका यूआई बहुत आसान है, मतलब आप बिगिनर हो तो भी आप आसानी से वीडियो एडिट कर पाओगे। यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर्स है, मतलब आपका जो raw video drag and drop करो, जहाँ पे कट करना है वहाँ पे कट करो। आपको इस तरह का टेक्स्ट ऐड करना है, जैसे हम लोअर थर्ड बोलते हैं, वो ऐड कर सकते हैं ईजिली। आप यहाँ पे ट्रांजिशन भी ऐड कर सकते हैं, इस तरह के ट्रांजिशन, राइट, एक के बाद एक ट्रांजिशन ऐड करना है, या फिर आपको सब्सक्राइब बटन ऐड करना है, शेयर बटन ऐड करना है, लाइक बटन ऐड करना है, ये सारी चीजें यहाँ रेडीमेड अवेलेबल है। साथ ही में यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट भी आपको दिखाई दे रहा है। मैं पीछे स्क्रीन चेंज करता हूँ, ये जो स्क्रीन चेंज हो रही है ये क्रोमा इफेक्ट इसे बोलते हैं, और ये भी आप भाई wondershare filmora के अंदर कर सकते हो। और अगर आप इसकी कॉस्टिंग देखोगे तो बाकी सारे सॉफ्टवेयर से ये बहुत ही कम कॉस्ट में लाइफ टाइम एक्सेस के साथ मिलता है। तो इसे डिटेल में जाना है भाई, सीखना है। अगर आप कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हो, डिजिटल कंटेंट क्रिएटर बनना है, तो भाई Video editing तो आना चाहिए, राइट। तो Video editing आना चाहिए, तो Video editing के लिए भाई ये ट्यूटोरियल आपको देखना जरूरी है। तो चलिए मैं step by step wondershare filmora कैसे इस्तेमाल करते हैं आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ प्रैक्टिकली। और ये जो वीडियो एडिट हो रहा है ये भी wondershare filmora में एडिट हो रहा है आपके लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्क्रीन के ऊपर देखते हैं कैसे इसे इस्तेमाल करना है। इस Video editing की वीडियो को शुरू करने के पहले एक खास बात, इस वीडियो में एक स्पेशल गिव अवे, इसलिए वीडियो को स्टार्ट टू एंड देखिएगा। शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर यानी कि wondershare filmora को डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, पिन कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगी, जहां पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का Interface आएगा, जहां पे गेट स्टार्टेड फॉर फ्री पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉलेशन स्टेप बहुत सिंपल है। जैसे आप इसे डाउनलोड इंस्टॉल करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का Interface आएगा, जहां पे न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आपको मिल रहा है, साथ ही में इंस्टेंट मोड ऑप्शन मिल रहा है, screen recorder, AI text to video, ये AI बेस ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, AI text base editing option दिखाई दे रहा है, AI के ऐसे ढेर सारे ऑप्शंस इसमें हैं। तो इसमें एडिटिंग कैसे करना है ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, लेकिन इसके पहले AI के जो इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स आए हैं उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है AI text to video, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। बेसिकली आप AI की मदद से यहाँ पे वीडियो जनरेट कर सकते हैं, राइट। कैसे? बस आपको यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट लिखनी है, मतलब आपको भाई टेक्स्ट टाइप करना है कि आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए। तो मैंने टाइप किया generate video a boy playing bicycle, simple मैंने टाइप किया है। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि भाई इसमें इंग्लिश वॉइस रहे, आप दूसरी कोई लैंग्वेज में चाहते हैं तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसमें जेनी या जेसन का वॉइस चाहिए तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जेसन यानी मेल, जेनी यानी फीमेल, तो आप वैसे वॉइस यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद वीडियो रेशियो आपको कैसा चाहिए, सिक्सटी नाइन या फिर 916 यानी कि पोर्ट्रेट वीडियो, राइट, आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे हॉरिजॉन्टल चाहिए और मैं टेक्स्ट टू वीडियो बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं क्लिक करूंगा, देखिए ये एआई से जनरेट होने वाला वीडियो है। कुछ ही सेकेंड्स के अंदर भाई आपने जो प्रॉम्प्ट लिखा है, जो आपने कमांड दिया है बेसिकली उसके ऊपर वो एनालाइज करता है एआई और आपके सामने एक वीडियो जनरेट करके देगा, राइट। इंटरेस्टिंग ऑप्शन है इसका। यहाँ पे वीडियो जनरेट हो चुका है, मैं आपसे बात कर रहा था उसी बीच यहाँ पे वीडियो आपके सामने रेडी है। Now guys look at here on a timeline. ये टाइमलाइन बेसिकली कहते हैं, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, लेकिन नीचे आप देख सकते हैं इसका टेक्स्ट, यहाँ पे वीडियो, ऑडियो, ऐसे अलग अलग फॉर्म जनरेट हो चुके हैं और बैकग्राउंड म्यूजिक का भी है। तो मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ आपको ये कैसे जनरेट हुआ है। Generate video boy playing bicycle, मैं इसे प्ले करता हूँ।
Generate video, a boy playing bicycle.
Wow, interesting, right. तो ये इसका एक नया फीचर है जिसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए, इसलिए मैंने पहले बताया। और एक नया फीचर यहाँ पे आया है ऑडियो के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ। वैसे एआई से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे, बट ये भी मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ऑडियो में जाइए, AI Music पे क्लिक कीजिए। दरअसल होता क्या है, जब हम कोई भी म्यूज़िक हमारे इसमें यूज़ करने चाहते हैं तो वो कॉपीराइट का बहुत इशू आता है। तो बेसिकली यहाँ पे इन्होंने खुद AI Music ऑप्शन दिया है, तो आपको कॉपीराइट का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक कीजिए और म्यूज़िक जनरेट कीजिए। अब म्यूज़िक जनरेट करते समय भाई म्यूज़िक का मूड आप सेलेक्ट कर लीजिए, हैप्पी रहना चाहिए, सैड रहना चाहिए, ऑफकोर्स आप जो चाहिए वो मूड सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे मैंने हैप्पी सिलेक्ट रखा है। उसके बाद म्यूज़िक का थीम कैसा रहना चाहिए, व्लॉग्स के लिए, ट्रैवल के लिए, रोमांस के लिए, गेमिंग के लिए क्या है, हॉरर रखना है तो हॉरर भी रख सकते हैं आप। उसके बाद जॉनरा ऑफ योर म्यूज़िक, आप पॉप म्यूज़िक चाहते हैं, बीट्स, फंक, जो भी चाहते हैं, रॉक म्यूजिक चाहिए तो रॉक ले लो, मैं पॉप ले रहा हूँ, राइट। तो मैंने जो सिलेक्ट किया यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिखाई दे रहा है। उसके बाद टेम्पो मैं रख रहा हूँ नॉर्मल, आप हाई भी रख सकते हैं। म्यूजिक ड्यूरेशन यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे जनरेटेड म्यूजिक काउंट भी है, म्यूजिक काउंट कितनी होनी चाहिए। बेसिकली मैंने तीन रखा है, आप छः भी रख सकते हैं, मैक्सिमम छः म्यूजिक आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं एक साथ। भाई आप देख सकते हैं कैसे जनरेट होगा। स्टार्ट बटन पे क्लिक करो, स्टार्ट बटन क्लिक करते कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे ये म्यूजिक जनरेट करना स्टार्ट करेगा। पहला म्यूजिक यहाँ पे जनरेट हो चुका है, happy vlogs pop, happy vlogs pop two, right. यहाँ पे मैं इसे प्ले करता हूँ, देखिए इंटरेस्टिंग। मैं इसे स्टॉप करता हूँ, दूसरा प्ले करता हूँ। वाह, ठीक है। तो ये म्यूजिक को आपको डाउनलोड करना है तो बस यहाँ पे डाउनलोड बटन दिया है, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप, इन्हें यूज़ कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक कीजिए इस तरह से। सो, ये म्यूजिक यहाँ पे जनरेट हो चुका है आपके लिए, तो कॉपीराइट का भी टेंशन भी नहीं है। इसके अलावा भी एआई के आगे फीचर्स है जो मैं आगे आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब हम बढ़ते हैं बेसिकली Video editing की तरफ। भाई इसमें वीडियो कैसे एडिट करते हैं, आइए उस चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं wondershare filmora के वेलकम स्क्रीन पे दोबारा, और यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है। हाँ, अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है, जैसे मैं आपको पढ़ाता हूँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग के जरिए, तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर ऑप्शंस भी दिया है जिसके जरिए आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। फिलहाल हम एडिटिंग सीख रहे हैं, तो पहले न्यू प्रोजेक्ट पे मैं क्लिक करूंगा।
जैसे मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा filmora का Interface आपके सामने है। अब Interface बहुत ही आसान है, मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे मीडिया से लेकर टेम्पलेट्स आपको अलग-अलग ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे आप बेसिकली सारे आपके वीडियो ऑडियो सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब Import कर सकते हैं जो यहाँ पे दिखाई देंगे। उसके अलावा जो भी वीडियो आप टाइमलाइन पे लोगे, इसे टाइमलाइन कहते हैं, वो यहाँ पे प्रीव्यू करेगा। भाई प्रीव्यू का सेक्शन ये है और जो भी आप सिलेक्शन रखते हो मतलब वीडियो ऑडियो, उसकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे दिखाई देगी, राइट। याद रखिए, सिंपल है। और इसे हम टाइमलाइन कहते हैं जिसके ऊपर वीडियो और ऑडियो ट्रैक है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑडियो ट्रैक वन, वीडियो ट्रैक वन दिखाई दे रहा है और जहाँ पे और भी मल्टीपल वीडियो और ऑडियो ट्रैक आप ले सकते हैं। इवन टेक्स्ट भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, इफेक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं। कैसे, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। सबसे पहले अब आप बिगिनर हो, आपको ज़रा भी पता नहीं कि भाई किस तरह से एडिटिंग करते हैं, तो सबसे पहले इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद स्टार्ट कीजिए। स्टार्ट करने के बाद वेलकम स्क्रीन में जो प्रोजेक्ट ऑप्शन है, न्यू प्रोजेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए, इस Interface पे आओगे। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले क्लिक कीजिए, ये है मीडिया में ऑप्शन, क्लिक और ड्रॉप टू Import. यहाँ पे फाइल ड्रैग एंड ड्रॉप होता है, यहाँ पे मैं क्लिक करके फाइल सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो मेरे पास कुछ वीडियोस यहाँ पे पड़े हैं, इनमें से कोई भी वीडियोस मैं यहाँ पे एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं सिलेक्ट करूँगा यहाँ पे पहले वो वीडियो दिखाई देगा। अब इस वीडियो को एडिटिंग के लिए लेना है तो मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा यहाँ पे। गाइज लुक एट दैट, मैंने कहाँ पे ड्रैग किया है, इसे इस वीडियो ट्रैक पे ड्रैग किया है। वीडियो ट्रैक पे वीडियो आने के बाद ये एडिटिंग के लिए रेडी हो चुका है। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसे प्ले करता हूं। सपोज मैं प्ले करने के लिए स्पेस बटन दबाऊंगा कीबोर्ड पे।
हेलो गाइस, मैं एक कॉमर्स ग्रेजुएट गाय हूँ, पावर बीआई डेवलपर काम कर रहा हूँ।
ओके, प्ले करने के लिए स्पेस बटन था, स्टॉप करने के लिए भी स्पेस बटन है। जब भी आप कोई भी वीडियो यहाँ पे लोड करते हो तो उस वीडियो में अगर ऑडियो है तो ऑडियो का वेव आपको नीचे दिखाई देगा। अब ये वेव क्यों दिखाई दे रहा है यहाँ पे, इसका बहुत बेनिफिट होता है भाई, कहाँ पे आवाज़ आ रहा है, कहाँ पे नहीं आ रहा है और कौन से ऑडियो का कौन सा वेव है, उसकी मदद से आप वीडियो को प्रॉपरली कट कर सकते हैं। अनवांटेड पार्ट वीडियो का हटाने के लिए बहुत यूजफुल है ये, राइट। सपोज आपने कहीं पे कुछ बोला ही नहीं है तो वो पर्टिकुलर पार्ट जो म्यूट पार्ट है या फिर जहाँ पे कुछ आपने बोला नहीं वो हटाने के लिए बहुत आसानी हो जाती है हमें ये वेव की मदद से। तो इसलिए मैंने पहले ही बोला कि भाई इसका यूआई इतना सिंपल है, कोई भी इसमें आसानी से एडिटिंग सीख सकता है, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने आपको प्ले हेड के बारे में बताया। ये जो प्ले हेड है, ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है, this is called play head. और इसे जैसे आप स्पेस दबाओगे तो ये स्टार्ट होगा, स्पेस दबाओगे तो ये स्टॉप हो जाएगा।
सीख सकता हूँ कोर्स।
ये आप यहाँ से भी प्ले कर सकते हैं और स्टॉप कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे जो टाइमलाइन आ रहा है इसकी मदद से बेसिकली मैं इस वीडियो को जूम करके देखना चाहता हूँ, तो मैं टाइमलाइन पे माउस लाऊंगा। ये टाइमलाइन ही टाइम दिखाई दे रहा है आपको, वीडियो का टाइम दिखाई दे रहा है। बेसिकली टोटल वीडियो लगभग 35 सेकेंड्स का है और मैं यहाँ पे टाइमलाइन पे माउस ला रहा हूँ जिसमें एरो आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब जैसे ही मैं इसे ड्रैग करूँगा और बड़ा करूँगा, लुक एट there guys, ये आपका वीडियो जो है वो जूम हो रहा है, जिसकी मदद से मुझे ये जो गैप दिखाई दे रहा था ये प्रॉपरली दिखाई दे रहा है। अब मुझे कोई भी ऑडियो के बीच का गैप हटाना है तो कैसे हटाऊंगा मैं, राइट। मतलब कभी हमें ऐसी ऐसी ज़रूरत पड़ती है जैसे ऑडियो के जहाँ पे हमने कुछ बोला ही नहीं वो वाला पोर्शन हटाना है, या फिर जहाँ पे गलत प्रोनाउंसिएशन या गलत वर्ड आ चुका है या रिपीट हो चुका है, right, take one take two ऐसा लिया आपने, तो ऐसी चीज़ें कट करनी है। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, उसके ऊपर मतलब माउस पॉइंटर पहले वहाँ पे रख देंगे, प्ले हेड वहाँ पे रख देंगे जहाँ पे हमें कट करना है, जहाँ से कट करना स्टार्ट करना है, यहाँ से कट करना है, राइट, वीडियो क्लिप। तो मैं यहाँ पे प्ले हेड रख दूंगा और इस कैंची पे क्लिक करूंगा, या फिर ये कैंची दिखाई दे रही है, या फिर कंट्रोल बी दबा दीजिए, ब्रेक हो जाएगा। कर्सर आगे रख दीजिए, यहाँ पे मुझे ब्रेक करना है, कंट्रोल बी दबा दीजिए, ये देखिए दोनों जगह यहाँ पे ब्रेक हो गया। And I am going to delete it. मैं कीबोर्ड पे अगर डिलीट दबाऊंगा ना गाइस, तो ये स्पेस खाली रहेगा वहाँ पे, राइट, मतलब वो डिलीट तो हो जाएगा, स्पेस खाली होगा। तो ये स्पेस रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, मैं अंडू करता हूँ, शिफ्ट डिलीट दबा दीजिए, मतलब वो स्पेस भी नहीं रहना चाहिए, तो कीबोर्ड पे शिफ्ट दबा के डिलीट, इस तरह से। अच्छा चलो ठीक है, अगर आपने डिलीट ही दबा दिया तो इस वीडियो ट्रैक को आप ऐसा भी रख सकते हैं ड्रैग करके। सो इस तरह से अनवांटेड पार्ट वीडियो में से आप हटा सकते हैं। इवन एंडिंग में भी पार्ट कोई है जो आपको हटाना है, एंडिंग में भी वीडियो का कोई पोर्शन जो है वहाँ पे कुछ बोला नहीं आपने या फिर रॉन्ग बोला है, तो वो हटाने के लिए आप सिलेक्ट कर लीजिए उतने पोर्शन को, कंट्रोल बी दबा दीजिए, यहाँ पे देखिए उतना है, और इसे आप डिलीट, अब यहाँ पे डिलीट करेंगे तो भी चलेगा। सो, आपको बेसिकली ये समझ में आया कि भाई टाइमलाइन की मदद से हम इसे जूम आउट जूम इन कर सकते हैं और साथ में कंट्रोल बी की मदद से यहाँ पे ब्रेक डाउन कर सकते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो ट्रैक के अंदर का पर्टिकुलर पार्ट आप इसे ब्रेक करके डिलीट कर सकते हैं। So zoom in zoom out हमने सीख लिया किस तरह से करना है और किस तरह से ब्रेक किया जाता है अनवांटेड पार्ट। अब हम ऑडियो पे आते हैं। अब बेसिकली मुझे यहाँ पे एक बैकग्राउंड ऑडियो ऐड करना है इस वीडियो के साथ साथ, तो उसके लिए ऑडियो ऑप्शंस यहाँ पे दिया है, राइट। ऑडियो ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए और जैसे मैंने कहा कि भाई आप एआई जनरेटेड म्यूजिक लेना चाहते हो तो यहाँ से ले सकते हैं। अगर आपके पास पहले ही कोई डाउनलोड फोल्डर में पड़ा है तो आप माइंड में माई म्यूजिक में जाइए और यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करते ही आप म्यूजिक दिखाई देगा जो भी आपके फोल्डर में है। बेसिकली आपने जहाँ पे भी रखा है उसे ओपन करके आप यहाँ पे Import कर सकते हैं। इस तरह से ऑलरेडी इंपोर्टेड है बहुत सारे म्यूजिक, या फिर आप यहाँ से एआई म्यूजिक भी जनरेट कर सकते हैं जो मैंने आपको फंडा बताया। अब आपने जो भी म्यूजिक लिया है उसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे बॉटम में रखोगे, क्योंकि ये ऑडियो ट्रैक है, दिखाई दे रहा है। जब आप इसे क्लिक करोगे और ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे रखोगे तो ये यहाँ पे वेव दिखाई देगा। मैं इसे डिलीट करता हूँ, दोबारा दिखाता हूँ। यहाँ पे माउस पॉइंटर लेके आइए, इसके ऊपर क्लिक करके रखिए, ड्रैग एंड ड्रॉप करके रख दीजिए ऑडियो ट्रैक पे। ये ऑडियो ट्रैक वन। अब बोलोगे एक ही ऑडियो ले सकते क्या? नहीं, अगर आपने दूसरा ऑडियो लेना है तो बस दूसरा ऑडियो सिलेक्ट कर लीजिए, उसके नीचे ला के रख दीजिए, ऑटोमेटिक एक ऑडियो ट्रैक ऐड हो जाता है। ऐसे multiple audio track multiple audios add होते हैं। अभी दो नहीं करने मुझे, नीचे वाला डिलीट कर देता हूँ, राइट। इस ट्रैक को भी आप राइट राइट क्लिक करके डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं, डिलीट एम्प्टी ट्रैक्स।
इस तरह से। अब आपका ये कहना है कि जैसे हमने दो ऑडियो डाले, क्या दो वीडियो भी डाल सकते हैं, एक के ऊपर एक ऑफकोर्स डाल सकते हैं। तो आप एक तो मीडिया में से जा सकते हैं, यहाँ पे ढेर सारे मीडिया Import करके, लेकिन यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन उन्होंने दिया है स्टॉक मीडिया, जहाँ पे आपको ढेर सारे रेडीमेड वीडियोस फुटेज मिलते हैं और वो आप डायरेक्टली Import कर सकते हैं। देखिए आप सॉलिड कलर वाला लेना चाहते हैं, ग्रेडियंट वाला, लाइब्रेरी में जाकर आप यहाँ पे ढेर सारे अलग-अलग बैकग्राउंड्स, पैटर्न्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे स्टॉक मीडिया में जाकर माइन भी है, एआई इमेज भी है, जहाँ पे इमेज भी आप जनरेट कर सकते हैं एआई की मदद से। लाइब्रेरी है जहाँ पे आपको लाइब्रेरी मिलेगी, या फिर पार्टनर्स है जो कि आप पिक्सेल्स, जीपी, पिक्साबे, अनफ्लैश, इन जैसे वेबसाइट के ऊपर जो वीडियोस रहते हैं वो फ्री में यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं। जी हाँ, जैसे पिक्सेल्स के ऊपर ये वीडियो अवेलेबल है और मैं उसे ऐड करना चाहता हूँ। मैंने डबल क्लिक किया, एक पॉपअप आता है, we will download the maximum resolution, yes, ये आ जाता है। यहाँ पे ये वीडियो दिखाई दे रहा है। अब इस वीडियो को मैं ड्रैग करता हूँ और ड्रॉप करता हूँ। यहाँ पे लुक एट देर, यहाँ पे मैंने ड्रॉप किया और मैं प्ले करता हूँ।
डेवलपर काम कर रहा हूँ।
ये देखिए इस वीडियो के ऊपर ये आ गया, राइट। इस तरह से ये ओवरलैप कर सकते हैं। और इस वीडियो के ऊपर का वीडियो सपोज छोटा रखना है तो आप इसे ऐसा छोटा भी रख सकते हैं। तो दो वीडियो आप रख सकते हैं आराम से इस तरह से, राइट। ऊपर का वीडियो छोटा, नीचे का वीडियो बड़ा। और नीचे मैंने ऑडियो भी लगा दिया है। ऑडियो कैसे लगाना है वो मैंने दिखाया, वीडियो कैसे लगाना है वो दिखाया। अब ऑडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, राइट। मैंने दो वीडियो ट्रैक आपको बताना था इसलिए मैंने एक और वीडियो लेके दिखाया आपको, राइट। तो ऑडियो में डबल क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, डबल क्लिक करने के बाद वॉल्यूम कम करना है, कम कीजिए वॉल्यूम, क्योंकि ये बैकग्राउंड म्यूजिक है तो वॉल्यूम कम कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं वेव कम हो गया, वॉल्यूम कम करते ही। उसके अलावा इसको फेड इन फेड आउट करना है तो वो यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे ये वीडियो जो है ना आगे तक जा रहा है बहुत, फ्रेम तो यहाँ तक ही है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे भाई ऑडियो जो है मेरा, यहाँ पे जो ऑडियो है इधर ब्रेक कर देना। तो मैं कर्सर यहाँ पे क्लिक करूंगा, ऑडियो ट्रैक पे कर्सर रख के कंट्रोल बी करूंगा और आगे का जो पोर्शन है वो डिलीट कर दूंगा, डिलीट। बस अब इस पे डबल क्लिक कीजिए ऑडियो पे और आप फेड इन और फेड आउट रख दीजिए। फेड आउट में एंडिंग में आवाज़ कैसे स्लो स्लो होते जाएगा, यहाँ पे देखिए अभी
लिए मैं भी मुंबई से बिलोंग करता हूँ। तो सतीश सर के साथ मैंने एडवांस एक्सेल का
दिखाई दे रहा है आवाज़ थोड़ा थोड़ा स्लोली थोड़ा थोड़ा कम होते जा रहा है। Okay, so fade in fade out options भी यहाँ पे दिया है, काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शंस है। मैं खुद यूज़ करता हूँ पर्सनली इन ऑप्शंस को जब भी मुझे कोई बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह ऐड करना है तो, राइट। ठीक है, आपने वीडियो ओवरलैप कैसे करना है, एक वीडियो पे दूसरा वीडियो, वो भी आपने देख लिया, ऑडियो भी डालना आपने सीख लिया यहाँ पे, और अपने साथ में स्टॉक मीडिया में जो ऑप्शंस रहते हैं उसके बारे में जान लिया कि भाई यहाँ से ढेर सारे वीडियोज़ वगैरह आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई वीडियो में मुझे यहाँ पे लोअर थर्ड डालना है, जैसे मुझे इनका नाम ऐड करना है, अब मैं भी ये वीडियो रिमूव कर देता हूँ। ये वीडियो आप देख सकते हैं कैसे आ रहा है,
डेवलपर काम कर रहा हूँ। तो एज अ नॉन
ऊपर यहाँ पे आ रहा है छोटा सा। आप पूरा रखना चाहते हैं, यहाँ पे रखना चाहते हैं, मूविंग कहीं पे भी रखना चाहते हैं रख सकते हैं। मैं डिलीट कर देता हूँ। मैं चाहता हूँ यार इनका नाम आ जाए, तो मैं उसके लिए टाइटल्स, नेक्स्ट ऑप्शन जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है टाइटल्स, क्लिक कीजिए। सिंपल है, टाइटल्स में आप लोअर थर्ड सिलेक्ट कर सकते हैं, बहुत कुछ ऑप्शन दिए इन्होंने।
तो कोई भी एक इंटरेस्टिंग लोअर थर्ड मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और उसे ऐड कर देता हूँ। कोई भी एक लोअर थर्ड ऐड कर दीजिए डबल क्लिक करके।
IT ग्रेजुएट होते हुए।
तो मैंने ये लोअर थर्ड सिलेक्ट किया और इसे ड्रैग करके ड्रॉप किया। ड्रैग करके ड्रॉप करने के बाद इस पर डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पे नाम आ रहा है। जैसे इस नाम को आप सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है योर टेक्स्ट ईयर, यहाँ पे नाम डालिए आप। तो मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया है और ये नाम थोड़ा सा बड़ा हो गया है, तो भाई बॉक्स की साइज़ भी मैं बड़ा करना चाहता हूँ, तो मैंने बॉक्स की साइज़ बड़ी रख दी और इस नाम को यहाँ पे ला के रख दिया। यहाँ पे नाम को आपको छोटा करना है, मतलब यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा है उसकी साइज़ आपको एडजस्ट करनी है। You can go and change the font size, even the font style, even everything, like font भी चेंज करना है इसका तो फॉन्ट भी बदल सकते हैं आप, राइट। आप जो फॉन्ट रखना चाहते हैं यहाँ पे फॉन्ट आ जाएगा। मैंने इस तरह से नाम रखा। अभी मैं प्ले करके दिखाता हूँ, हर एक चीज़ को हम प्ले करके देख लेते हैं।
तो as a non IT graduate होते हुए भी मैं as a Power BI
Okay, look at there now you can adjust it. तो इस तरह से लोअर थर्ड ऐड कर सकते हो और ढेर सारे लोअर थर्ड्स यहाँ पे दिए हैं जो कि आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। नॉट जस्ट दैट गाइज, अगर आपने इसमें और वीडियो ऐड कर दिया, सपोज और एक वीडियो मैं ऐड करता हूँ, मीडिया में जाता हूँ, double click and I am going to add one more video. ये मेरा वाला मेरा वाला वीडियो ऐड कर देता हूँ। ये यहाँ पे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसे रख दिया आगे, तो यहाँ पे देखिए ये वीडियो मैंने आगे रख दिया, लेकिन जब मैं इसे प्ले करता हूँ तो ये डायरेक्ट आ रहा है।
अपग्रेड
मैं चाहता हूँ इनके बीच में कोई ट्रांजिशंस आ जाए, तो ट्रांजिशंस में चाहिए, लुक एट दैट. ट्रांजिशंस में यहाँ पे ढेर सारे ट्रांजिशंस है, आप कोई भी उठा के एक ड्रैग एंड ड्रॉप करके देख लीजिए। मैं एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ। अब मैं प्ले करता हूँ
स्किल्स को आगे भी अपग्रेड।
तो पहले नॉर्मल आ रहा था, अब कैसे आ रहा है आपको दिखाई दे रहा है। ऐसे ढेर सारे दो वीडियो के बीच में जहाँ पे वीडियो स्विच हो रहा है तो वो थोड़ा सा स्मूथली लगे स्विचनेस या फिर थोड़ा सा इफेक्टिव लगे, तो आप उसके लिए ट्रांजिशंस ऐड कर सकते हैं। Not just that guys, effect में जाइए, there are so many effects, right. आपको इस वीडियो को ब्लैक एंड व्हाइट बनाना है, इस इफेक्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस वीडियो पे रख दीजिए। Now look at there, entire video will be black and white. अब मैं उसे हटाना चाहता हूँ ब्लैक एंड व्हाइट, दोबारा इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे राइट साइड में जो पेन आ रहा है बेसिकली जहाँ पे सेटिंग्स होती है, मतलब हमारे ऑप्शन से रिलेटेड, वहाँ पे डिलीट बटन आ रहा है, राइट। तो डिलीट बटन क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं, राइट। इफेक्ट्स के अलावा यहाँ पे स्टिकर्स दी है। आपको लगता है कि भाई कहीं पे एरो ऐड करना है, कहीं पे कोई चीज़ ऐड करनी है, जैसे मैं ये ऐड करना चाहता हूँ, राइट। ये बल्ब जो है मैं यहाँ पे लाइट बल्ब यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ। ओहो, लेकिन ये बहुत बड़ा आ गया और बीच में आ गया, तो मैं थोड़ा सा नीचे ऐड करना चाहता हूँ इसको, राइट। यहाँ पे बॉटम में, यहाँ पे कहीं पे भी रख सकते हैं आप इसकी साइज़ कम करके। उसके ऊपर क्लिक कीजिए, क्लिक एंड ड्रैग कीजिए, कम कीजिए, वो इस तरह से आ जाएगा। एंड ढेर सारे और भी स्टिकर्स दिए, रेडीमेड है सारी चीज़ें, ड्रैग एंड ड्रॉप पे है, राइट। लीव कमेंट आपको डालना है कि भाई कमेंट करो, तो चलिए अब तक का वीडियो पसंद आया तो कमेंट कीजिए। मैंने लीव कमेंट का डाल दिया है, राइट, लीव कमेंट। भाई अब तक का वीडियो पसंद आया तो ज़रूर कमेंट कीजिए कि भाई अब तक का वीडियो आपको कैसे लगा। इसकी साइज़ भी आप यहाँ पे कम कर सकते हैं और आपके कुछ सजेशन रहेंगे तो डेफिनेटली वो भी कर सकते हैं। तो ऐसे रेडीमेड ऑप्शंस दिए, even the subscribe button is also there, you can drop it. तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आप चैनल पे नए मेहमान हो तो। फिलहाल तो आपने ये सारी चीज़ें जान ली और इसकी साइज़ भी आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके ऊपर माउस एंडिंग में लेके आना है और यहाँ से साइज़ कम ज़्यादा होती है। सो स्टिकर्स के बाद टेम्पलेट्स भी दिए, यहाँ पे आपको ढेर सारे टेम्पलेट्स भी रेडीमेड मिलेंगे। तो हमने टेक्स्ट वगैरह भी ऐड कर लिया। अब आपका कहना होगा सर मुझे इस वीडियो का ज़रा स्पीड बढ़ाना है, ये वाले वीडियो का, राइट। ये वाले वीडियो में कोई ऑडियो नहीं लेकिन मुझे स्पीड बढ़ाना है, तो कैसे बढ़ा सकते हैं? तो इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए। जैसे आप डबल क्लिक करोगे इस वीडियो से रिलेटेड वीडियो से रिलेटेड सेटिंग सारी आ जाएगी। बेसिक इंफो यहाँ पे आएगी, मास्किंग करना है तो मास्किंग यहाँ पे आएगा। उसके अलावा ऑडियो के इंफो में यहाँ पे आ रही, कलर यहाँ पे आ रहा है, स्पीड यहाँ पे आ रहा है। फिलहाल हमें स्पीड बढ़ाना है तो स्पीड यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से स्पीड बढ़ा सकते हैं। देखिए वीडियो का स्पीड बढ़ा दिया मैंने, अब देख सकते हैं। एक बार मैं प्ले करके दिखाता हूँ। वाओ कितना फास्ट हो रहा है। उसके अलावा ये तो स्पीड का ऑप्शन दिया है, उसके अलावा स्पीड रैंपिंग एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहाँ पे है। ये देखिए स्पीड रैंपिंग, स्पीड रैंपिंग पे आप क्या कर सकते हैं, ये वाला वेव अप्लाई कर दो, रेडीमेड यहाँ पे दिया है। मतलब जैसे मैं स्पीड रैंपिंग अप्लाई करता हूँ तो कहीं पे फास्ट होगा कहीं पे स्लो हो जाएगा। देखते हैं, फास्ट फिर स्लो, पूरा स्लो हो गया, फिर फास्ट, क्या बात है। तो ये जो वेव्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इनको आप एडजस्ट कर सकते हैं और ये बस आपके माउस के ऊपर है, मतलब आप इसे नीचे ले को ले लोगे स्पीड यहाँ पे स्लो होगा, ऊपर ले लोगे स्पीड फास्ट हो जाएगा। Look at that, right, interesting. So ये मैंने स्पीड के बारे में बताया। उसके अलावा स्पीड के अलावा यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन है जो आप यहाँ पे बाद में चेक कर सकते हैं। अब बेसिकली आपका कहना रहेगा कि सर हमने कोई ग्रीन स्क्रीन वीडियो बनाया है और उसका बैकग्राउंड हमें रिमूव करना है, तो बेसिकली कैसे करते हैं? तो मैं डबल क्लिक करूंगा, एक ग्रीन स्क्रीन वीडियो ऐड कर दूंगा जो कि मैंने शूट करके रखा है। हम जनरली बहुत सारे शूट करते हैं ग्रीन स्क्रीन, ओके। और इनको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी मैंने इस वीडियो को यहाँ पे रख दिया। अब मैं इस वीडियो को प्ले करता हूँ, पहले देख लीजिए, थोड़ा सा ही प्ले कर रहा हूँ, बस आपको दिखाई दे रहा है एक ग्रीन स्क्रीन वीडियो।
अरे यार,
अब मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं वीडियो ऑप्शंस में एआई टूल्स पे क्लिक करूंगा। एआई टूल्स काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है जिसमें आपको क्रोमा की इफेक्ट मिलता है। जैसे आप इसे ऑन करोगे ये ग्रीन स्क्रीन डिटेक्ट कर लेता है। अगर डिटेक्ट नहीं हो रहा है, कोई और कलर है, तो यहाँ पे आप आई पिकर पे क्लिक करके ये यहाँ से कलर चूज कर सकते हैं। आई पिकर पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे जाकर कलर चूज कीजिए, राइट। फिलहाल we don't need it because colour is already selected green and it is proper right now.
मुझे ना ये।
Look at there, background remove हो गया। But the problem with this कि भाई ग्रीन स्क्रीन तो रिमूव हो गया, बट हम क्या करना चाहते हैं, इसके पीछे कोई इमेज डालना चाहते हैं, बैकग्राउंड इमेज। तो मैं क्या क्या करूंगा, बैकग्राउंड इमेज या कोई दूसरा वीडियो, राइट। तो आप क्या करोगे, इस वीडियो को पहले ऊपर रखोगे। ध्यान से देखिए, इस वाले को पहले मैंने ऊपर वाले वीडियो ट्रैक पे रखा, वीडियो ट्रैक टू, और ये वीडियो ट्रैक वन को एम्प्टी रखा ताकि मैं यहाँ पे कुछ रखूँ। लेकिन इसके पीछे बैकग्राउंड में मुझे इमेज चाहिए, ऑफिस बैकग्राउंड की इमेज चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, बेसिकली स्टॉक मीडिया में हम जाएंगे और स्टॉक मीडिया में हमें वीडियो मिलेंगे, जीपी मिलेंगे, एनिमेटेड इमेजेस वगैरह मिलेंगे। लेकिन मैं आपको ये ऑप्शन दिखाना चाहूँगा, AI image. Basically AI image में जाइए और यहाँ पे स्टार्ट बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आप इमेज जनरेट कर सकते हैं।
उसके लिए आपको यहाँ पे कमांड देनी है। तो मैंने कमांड दी भाई जनरेट ऑफिस बैकग्राउंड इमेज, और मैं यहाँ पे स्टार्ट क्रिएटिंग पे क्लिक करूँगा। तो चलिए यहाँ पे इमेज जनरेट हो चुकी है, ऑफिस बैकग्राउंड इमेज। वाओ क्या बात है, सीनरी के साथ जनरेट हो चुका है ये। वाओ ये तो नेचर ऑफिस बैकग्राउंड हो गया हमारा। सो नो इशू, चले ठीक है। और यहाँ पे तो कोई ऑफिस नहीं दिख रहा है भाई, ये क्या इमेज हो गई, चलो ठीक है नो प्रॉब्लम। लेकिन इसने कुछ जनरेट करके दिया है आपके लिए, तो मैं इसमें से कोई भी इमेज यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग एआई, आप यहाँ पे इमेज डाउनलोड करनी, जो जो इमेजेस डाउनलोड करनी है उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो तीन इमेजेस इसके डाउनलोड कर लिए। मैं इसे क्लोज करता हूँ, ओके करता हूँ, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज आ चुकी है। अब इसमें से कोई भी एक इमेज को ला के मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस पर रखूँगा और अभी आप देख सकते हैं इसकी साइज़ भी मैं बढ़ा देता हूँ। आप यहाँ पे माउस पॉइंटर लाइए, देखिए यहाँ पे एंडिंग पे माउस पॉइंटर ला के इससे ड्रैग कीजिए और यहाँ पे देख लीजिए, interesting. Now look at there, मैं प्ले करता हूँ।
अरे यार, मुझे ना ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का टेबल है वो एक्सेल में लेना है।
क्या हुआ, ले लो ना फिर एक्सेल में, राइट गाइज। फिलहाल तो बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है you came to know wise. लेकिन आपका कहना होगा सर इस वीडियो का क्या, इसमें तो भैया ग्रीन स्क्रीन नहीं है, लेकिन मैं इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहता हूँ। तो भाई wondershare filmora ये भी ऑप्शन आपको देता है। इसमें एक AI portrait करके ऑप्शन आ चुका है जो कि लेटेस्ट वर्जन लेटेस्ट ऑप्शन है और इसके बारे में अभी हम जानते हैं बेसिकली। अब मैं इस वीडियो को ऊपर लेता हूँ, इतने क्लिप को लेते हैं हम लोग, और इसके बैकग्राउंड में मैंने एक इमेज रखना है। सपोज मैं ये वाली इमेज रख देता हूँ, यहाँ पे मैंने रख दी उसके बैकग्राउंड में ये इमेज, लेकिन वो दिखाई नहीं देगी क्योंकि हमने उसके ऊपर कुछ नहीं, इसके बैकग्राउंड में तो मेरा ऑफिस का बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है जो आपको अभी दिखाई दे रहा है, राइट। सो मैं चाहता हूँ भाई इसको मैं सेलेक्ट करूँ, इस वीडियो को, राइट। मैं इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद मैं AI टूल्स में जाऊँगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं AI portrait ऑप्शन आ रहा है एंड जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, right, look at that now, जैसे मैं क्लिक करूँगा, वाओ इंटरेस्टिंग, भाई वहाँ पे कोई ग्रीन स्क्रीन नहीं थी फिर भी इसने
कोर्स था वो मैं सतीश सर के यहाँ से सीखा था। तभी।
बैकग्राउंड रिमूव कर लिया है। काफ़ी हद तक बहुत ही बढ़िया बैकग्राउंड इसने रिमूव कर लिया है। You can check it out guys right now. Okay, so ये एक AI portrait ऑप्शन है, इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। साथ में अगर कहीं पे जैसे ये वीडियो मेरा यहाँ पे आ रहा है ना अभी, राइट, इस तरह का वीडियो आपको अगर रखना है कोई भी, तो इसके लिए क्या करेंगे आप, जैसे मैं मीडिया में जाता हूँ और मैं यहाँ पे एक वीडियो ले लेता हूँ मेरा ही, लेने के बाद इस वीडियो को ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे। ओके, मैंने ऊपर रख दिया, देखिए एक के ऊपर एक ऐसे मल्टीपल ट्रैक आप रख सकते हैं। अब इस वीडियो को डबल क्लिक मैं करूंगा, पहले इसकी साइज मैं कम कर दूंगा। ओके, साइज कम करने के बाद मैं इस पर मास्क लगा सकता हूँ। ये देखिए वीडियो के अंदर ही मास्क ऑप्शन है, जहाँ पे मैं डबल क्लिक करूँगा और ये मास्क इस तरह से लगा है, मैं इसे सर्कल करना चाहूँगा। ये देखिए उसके लिए भी सेटिंग है, विड्थ तो इसकी 50 है लेकिन हाइट उसकी 30 है, इसलिए हाइट को भी 50 कर दूंगा। तो ये देख लीजिए, राइट। और मैं इस वीडियो को लाके यहाँ पे रख दूंगा इस तरह से। Now let's play it and check it out. दोस्तों अगर आप एक कंप्यूटर यूजर, यहाँ पे बहुत सारे आवाज़ मिक्स हो चुके हैं तो मैं एक को म्यूट कर देता हूँ।
Advance Excel का कोर्स था वो मैं।
राइट क्लिक करके किसी भी ऑडियो को म्यूट किया जा सकता है, इसको भी म्यूट बैकग्राउंड रहने दो चले तो। तो आपके कंप्यूटर में ये पांच यूजफुल टूल्स जरूर होने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इन ऑर्डर टू राइट, इस तरह से मास्क भी आप कर सकते हैं वीडियो के अंदर। तो इतनी सारी चीज़ें इस एडिटर के अंदर होती है और वो भी काफ़ी आसानी से ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए, क्लिक कीजिए, बस रिजल्ट आ जाता है। कितना आसान है यूज़ करना, मैंने आपको दिखाया प्रैक्टिकली भाई इसके एआई के फीचर्स कितने बेहतरीन है और साथ में ये आसान भी कितना है। तो अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक ही दी है, जल्दी से डाउनलोड कीजिए। अब इस वीडियो को मुझे क्या करना है, बेसिकली एक्सपोर्ट करना है। तो भाई एक्सपोर्ट कैसे करूँगा मैं? एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपल यहाँ पे ऊपर आपको एक्सपोर्ट का बटन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप एक्सपोर्ट बटन पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको और ढेर सारे ऑप्शन मिलेंगे कि भाई इस वीडियो से रिलेटेड थंबनेल को ऐड करना है, उसके बाद इस वीडियो को एक्सपोर्ट करते समय क्या नाम देना है, आप यहाँ पे नाम दे सकते हैं, कहाँ पे सेव करना है, कौन से फॉर्मेट में सेव करना है। एक ही वीडियो को आप अलग-अलग फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं, ये भी इसमें है ऑप्शंस कि भाई एम पी फोर चाहिए, ए वी आई चाहिए, वो आप अलग-अलग फॉर्मेट में ले सकते हैं। भाई इसकी क्वालिटी आपको कैसे रखनी है, हायर क्वालिटी रखोगे तो आपको उसका साइज़ बढ़ेगा। यहाँ पे साइज़ कितनी एस्टिमेटेड हो रही है, एक सौ नौ एम बी तक आपकी ये फाइल साइज़ एस्टिमेट हो रही है। और कौन से रेजोल्यूशन में आप रखना चाहते हैं, ट्वेंटी फाइव एफ पी एस या फिर thirty F P S, sixty F P S आप भी यहाँ पे कर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पे रेजोल्यूशन भी चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट में डिवाइस ऑप्शन दिया है, यूट्यूब पे आप डायरेक्ट यहाँ पे लॉगिन करके अपलोड कर सकते हैं, even TikTok, Vimeo and DVD. तो यहाँ पे एक्सपोर्ट बटन पे आप क्लिक कीजिए और अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कीजिए। और उसके अलावा अपने बनाए हुए प्रोजेक्ट को आपको सेव करना है तो फाइल में जाकर यहाँ पे आप इसे सेव कर सकते हैं प्रोजेक्ट को, जिससे चलते आप आगे भी इस प्रोजेक्ट में कंटिन्यू काम करना चाहते हो तो आप इसे कर सकते हो। तो चलिए मैंने आपको ढेर सारी चीज़ें बताई कि भाई वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं, उसमें ऑडियो वीडियो कैसे ऐड करना रहता है, सारी चीज़ें हमने देख ली है। ग्रीन स्क्रीन एडिटिंग भी हमने देख लिया। और इसे डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और फ्री में एडिट करना स्टार्ट कीजिए। बेसिकली इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए आपको कुछ पे नहीं करना है। हालांकि ये सॉफ्टवेयर पेड है बट आपको एडिटिंग सीखने के लिए पे करने की जरूरत नहीं, वो आप फ्री में डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन जब आप वीडियो एक्सपोर्ट करोगे तो भाई इसमें इसका वाटरमार्क आएगा, उसके लिए आपको इनका लाइसेंस लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो भाई आप लकी विनर हो सकते हैं भाई उसके लाइसेंस के। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। भाई आपको इसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है आपके कंप्यूटर में और उसे यूज़ करना है और उसका एक्सपीरियंस आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में शेयर करना है। जी हाँ, कमेंट आपको करना है कि भाई ये आपको सॉफ्टवेयर कैसा लगा। तो उन कमेंट में से बेसिकली तीन लकी विनर को, जी हाँ, तीन लकी विनर को मिलेगा इसका लाइसेंस। तो इसका लाइसेंस लेने के लिए बस आपको एक कमेंट करना है कि भाई ये सॉफ्टवेयर आपने यूज़ किया तो कैसे यूज़ किया, आपको एक्सपीरियंस बताना है कि भाई इस सॉफ्टवेयर के बारे में आपको कितना सिंपल लगा, क्या लगा। और उनमें से तीन कमेंट हम चूज़ करेंगे जो अच्छे कमेंट्स रहेंगे, जिनको बेसिकली wondershare की तरफ से स्पेशल गिव अवे मिलने वाला है। तो ये लाइसेंस लेने के लिए करना क्या है मैंने आपको बताया। भाई आपको अगर ये वीडियो एडिटर का लाइसेंस चाहिए तो जल्दी से कमेंट कीजिए। फिलहाल इस वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। कैसे लगा दोस्तों ये वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में भाई हमारे चैनल पे बने रहिए और नए मेहमान हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पुराने मेहमान हो तो भाई शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं ऐसे कुछ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.